हेलो गाइस, आज मैं Easy Scanner App को download करने वाला हूं। तो उसके लिए मैं यहां पर इंस्टॉल के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया हूं। लेकिन आप देख सकते हैं कि मैंने जैसे ही इंस्टॉल के ऑप्शन पर क्लिक किया तो जो Easy Scanner App है वो download नहीं हो रहा है। यहाँ पर एक गोल गोल घूम रहा है और यहाँ पर पेंडिंग शो हो रहा है, लेकिन ये app download नहीं हो रहा है। अगर आप भी Easy Scanner App को download करना चाहते हैं या फिर आप जानना चाहते हैं कि इस app को हम कैसे download कर सकते हैं या फिर आपको पेंडिंग प्रॉब्लम आ रही है, तो फिर इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है। इस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत ही आसानी से Easy Scanner App को download कर पाएंगे और जो प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी इस वीडियो को देखने के बाद। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो पहले यहाँ पर आपको इसे कैंसिल कर देना है। कैंसिल करने के बाद आपको आ जाना है अपने मोबाइल की होम स्क्रीन पर। होम स्क्रीन पर आने के बाद यहाँ पर आपको प्ले स्टोर पर इस तरह से दबाए रखना है। फिर आपको यहाँ पर app इन्फो का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का पेज खुलकर आ जाएगा। फिर आपको यहाँ पर स्टोरेज का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे देखना है, यहाँ पर आपको क्लियर डाटा का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको क्लियर डाटा के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लियर डाटा के ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको क्लियर ऑल डाटा का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। आप क्लियर ऑल डाटा के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऊपर लिखा मिलेगा आपको डिलीट ऑल डाटा, और ओके के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको इसका डाटा डिलीट कर देना है, डाटा क्लियर कर देना है। फिर आपको यहाँ पर आ जाना है वापस। वापस आने के बाद यहाँ पर आपको प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको ऊपर देखना है, यहाँ पर जो आपकी आईडी है उसका लोगो दिख जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे देखना है, यहाँ पर जो आपकी सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नेटवर्क और परफॉर्मेंस का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको app download परफॉर्मेंस का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने तीन ऑप्शन खुलकर आ जाएंगे, over any network, over wifi only, ask me every time. तो यहाँ पर अगर आपके मोबाइल फ़ोन में ओवर वाईफाई ओनली सेलेक्ट है तो यहाँ से आपको हटा देना है और ओवर एनी नेटवर्क के ऑप्शन पर सिलेक्ट कर देना है। लेकिन आपको ओवर एनी नेटवर्क के ऑप्शन पर तब सिलेक्ट करना है जब आप अपने मोबाइल के डाटा से इस ऐप को download करने वाले हों। अगर आप किसी दूसरे के मोबाइल से अपने मोबाइल को कनेक्ट किए हैं तो आपको ओवर वाईफाई ओनली पर रखना है। अगर आप वाईफाई से कनेक्ट किए हैं तो भी आपको यहाँ पर ओवर वाईफाई ओनली पर ही रखना है, तब आप इस ऐप को download कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पर अपने मोबाइल के डाटा से इस ऐप को download करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पर ओवर एनी नेटवर्क के ऑप्शन पर सिलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पर डन के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर आपको वापस आ जाना है। वापस आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में आना है। सर्च बार में आने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है Easy Scanner App. तो यहाँ पर आपको Easy Scanner App लिखकर सर्च कर लेना है। Easy Scanner App लिखकर आप जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने बहुत ही scanner आ जाएंगे। बहुत सारे यहाँ पर देख सकते हैं scanner आ चुके हैं। तो यहाँ पर मैं आपको इस वाले Easy Scanner App को download करके दिखाने वाला हूँ। तो मैं इस पर क्लिक कर दिया हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर इंस्टॉल का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर देना है। आप इंस्टॉल के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे Easy Scanner App download होना स्टार्ट हो जाएगा और ये download होकर आपके मोबाइल की स्क्रीन पर पहुंच जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो Easy Scanner App है वो download होना स्टार्ट हो चुका है, सात परसेंट तक हो भी चुका है। तो आपको पता चल गया होगा कि आप अपनी प्रॉब्लम को कैसे सुधार सकते हैं, आप अपनी जो पेंडिंग प्रॉब्लम है उसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं और Easy Scanner App को कैसे download कर सकते हैं। तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस बेल आइकन को आपको ऑल पर सेलेक्ट कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है।